जिले से आये अमारे मुस्लिम माइनारिटी, सिक माइनारिटी, अमारे फकीर बहन भाईयों, आप सब का सलाम. आज केसियार साब ने माइनारिटी के लिए कितना इज़त दिये, आप सब जानते हैं. आज महमुद अली साब को पिछले ठर्म में वो रेविन्यू मिनिस्टर थे, डिप्टी सियम भी थे, अब ये साल होम मिनिस्टर है. आज के जमाना में इतने रियासत में कहीं माइनारिटी सको होम मिनिस्टर बना रहे हैं. बोले तो सियम साब ने अपने लिए इतना इज़त दिये हैं, अपने सब को मिलके देख रहे हैं सियम साब. जो गंगा जहमिना तैसी बातों में नहीं, कामों में सियम साब ने करके दिका रहे. आज हिंदू लोगों के लिए कल्यान लक्ष्मी सकीम लाए तो हमारे मुस्लिम बहनों का शादी के लिए आज शादी मुबारक सकीम साब ने कुले हैं. जैसा हिंदू के लिए हिंदू गरीब लोगों के लिए काम करते वैसे ही मुसल्मानों में जो गरीब है उनके लिए बीस इम साबने स्कीम खुले हैं आज शादी मुबारक में आप जानना चाहते हैं, दो लाग पचपन हजार शादियों के लिए अभी तक मदद कर चुके हैं, दो लाग पचपन हजार शादी हुकूमत के तरफ से एक एक लाग रुपया दे के आज शादी करवा रहे हैं, अभी तक दो हजार दो सव करोड रु पूछ रहे थे कि हमारे मैनाटिस के लिए भी बगर बैंक कांसेंट बगर खुद की पैसे नहीं लगाते हुए पूरी सरकार के तरफ से एक लाक रुपया स्कीम होना बोलके अभी शेकिल साब ने पूछ रहा था मैं आपको ये कुशकबरी देना है महमुद अली साब ने एक अफ़ते पहले ही सीम साब से मिलके ये ऐसा स्कीम हमारा मैनाटिस में भी बहुत गरीब लोगे बैंक में जिगे तो कांसेट नहीं मिल रहा हमें एक लाक सीधा सीधा देने के स्कीम होना बोलके महमुद साब ने सी होना चाहिए हम मैनाटिस के लिए ले भी एक यहाप रूपया बागर बेंक कोंसेंट सीधा सीधा हुकूमत से देनेवाला है वो एक दो दिन बे एक दो दिन में जीवो निकलने माला है से मुझान में ऑड़री विद्धा लगदे चुके हैं ये कुश कबरी मैं आपको देन बाई एक बात आप सब लोग सोचने की जरूरत है कांग्रेस पार्टी कभी भी वो मैनाटीज को एक वोट बैंक तरीके से बनके फाइदा उठाए लेकिन अपने भलाई के लिए कुछ काम नहीं करें कांग्रेस पार्टी बोलना एक है करना एक है बोलते हैं कि हम सेकुलर पार काम करें जरा आप लोग सोचना चाहिए इतने साल से कांग्रेस पार्टी हुकुमत में हैं क्यों हमारे मुसल्मान भाई अभी भी गरीब है इस देश में क्या कांग्रेस पार्टी क्यों नहीं कर सुके हैं आज एक बात मैं आपको अच्छा समझने के लिए बोलना चाहता पिछले दस साल केसियार साब से पहले दस साल ये राज में कांग्रेस पार्टी हुकुमत में थे पिछले दस साल में कांग्रेस पार्टी ने मैनाटिस के लिए कितना रखम कर्च करा बोले तो बारा सव करोड रुपया कर्च करे दस साल में सिर्फ तेलंगाना में कांग्रे करच कर चुके हैं कहा बारा सो करोत रूपई कहा नौ हजार एक सो करोत रूपया यह यह हर बहंद currency के ज़रूत से मेरा शेकिल भ१ भाई भोल रहे 50 साल के खांग्रेस हम नहीं करें लेकिन नौ साल में के सियार साब ने हमारे मैनाठी को बच्चों को पढ़ाने के लिए शादी मुबारक के लिए बहुत स्कारे स्कीमों के उपर ये 9100 रुपया आज स्रीयम साब ने कर्च कर रहा हैं ये ये साल की बोलना चाहिए ये साल में भी हम बज़ेट में इतने पैसे रहें 2200 क्रोर्स 2200 क्रोड रख चुके हैं बज़ेट में कांग्रेश ने 1200 क्रोड रुपया नाव गया जुपने मैनाठी के लिए नहीं दिये हैं ये हर मुसलमान बाई बहन सोचनी की जरूत है ऐसे बहुत चारे अच्छे स्कोल पूरे दुनिया में 28 रियासत है 28 रियासत में जितने Residential स्कूल है उससे ज्यादा Minority Residential School आज तेलंगाना में है एक या दो दो साउत तीन मैनाटी रेजिदेंशल स्कूल सीयम साब ने अपने बच्चे और बच्ची पढ़ने के लिए रखे हैं कल के दिन अपने बच्चे डॉक्टर बनते, इंजिनीर बनते IAS आफिसर बनते फारण जाके बड़े-बड़े नवकरी करते हैं आज के जमाने में इंग्लीश पढ़ना जरूरत कंपलसरी होगे अच्छी नवकरी मिलना है तो इंग्लीश पढ़ना है सीयम साब ने ये सोच के उर्दू भी पढ़ा रहे, इंग्लीश भी पढ़ा रहे नमाज भी करा रहे, बच्चों का पढ़ाई भी कर रहे सीयम साब ने ऐसा कोई सोच सकते आज मैनाठी रेसिदेंशल स्कूल में इंग्लीश मेरेम में बच्चे को पढ़ाते हुए साथ साथ में उर्दू भी सिका रहे सीयम साब ने कोई सोच भी सकते हैं नीन में भी कोई सोचे भी नहीं हूँगे कि दो साथ जूनियर कालेज अपने बच्ची और बच्चे पढ़ने के लिए सीयम साब ने देंगे बोलके एक भी नहीं था पिछले कांग्रेस पार्टी के सतर साल के उनके जमाना में अपने बच्चे पढ़ने के लिए एक भी मैनाटी रेजिदेंशल स्कूल नहीं दिये, जो 70 साल में एक भी नहीं दिये, KCR साब ने 200 रेजिदेंशल मैनाटी स्कूल दिये हैं, आप सोचो, एक गर में एक डॉक्टर बने तो, कितना रोशनी ओ गर में आएगा, एक आपको एक छोटा सा एक्जाम्पूल देता हूं, ओल्ड सिटी में एक बार सी एम साब दोरा करे तो, एक लड़की आये थी, उनका पिताजी बेकरी में काम करते थे, पिताजी का थनका है 5500 रुपय महिने में, पिताजी का थनका है 5500 रुपया, वो लड़की केसियार साब क को मिलके दरखास दी, साब मैं पाइल próxima पाइलेट बनना चाहता हूं, लड़की का नाम है सालुआ पो कितिना पैसे जरुवत है, लड़की बोले की 300 रुपया का जरुवत है, लड़की के 35 रूप एक जरुवत है, सी एम साप फारण, वो लड़की को 35 रुप Не 1 6500 सैंक्शन करा के उनको पाइलेट ट्रेनिंग दिलाई